तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे H B one A C test के बारे में। इसमें जानेंगे कि कौन-कौन से साइन symptoms में या लक्षण में जो है यह टेस्ट कराया जाता है और इसका normal range कितना होता है, कौन सी बीमारी का पता चलता है, कॉस्ट कितना होता है, सैंपल कब देना चाहिए, रिपोर्ट कब मिलेगा, सब सारी चीज़ें हैं हम लोग इसमें जानेंगे। तो H B one A C को जो है कई सारे नामों से जाना जाता है लेबोरेटरी में, जैसे कि ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन या ग्लूको हीमोग्लोबिन या H B one A C, ये कई सारे नाम होता है। तो H B one A C test का मतलब होता है कि जो हीमोग्लोबिन के साथ जो अटैच होने वाला glucose होगा उसका percentage वैल्यू मेजर किया जाता है H B one A C test से। यानी कि जो glucose या जो शुगर, ब्लड शुगर जो हीमोग्लोबिन के साथ अटैच होके वो मूव करता है बॉडी में या ब्लड में, उसका वैल्यू जो है मेजर किया जाता है कि वो कितना है, कितना परसेंट है वो glucose. तो वो होता है H B one A C, जिसको ग्लाइको हीमोग्लोबिन या ग्लूको हीमोग्लोबिन या फिर ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन बोला जाता है। तो H B one A C test से पिछले दो तीन महीने का जो है एवरेज glucose लेवल मेजर किया जाता है। करंट का glucose लेवल नहीं मेजर होता है, इसमें सिर्फ दो से तीन महीने का जो एवरेज, पिछले दो तीन महीने का जो एवरेज ब्लड शुगर होगा जो हीमोग्लोबिन के साथ अटैच होगा, उसका वैल्यू इसमें एवरेज वैल्यू मेजर किया जाता है। यानी कि पिछले दो से तीन महीने का एवरेज शुगर लेवल मेजर किया जाता है। और ये टेस्ट जो होता है वो diabetes को मॉनिटर करने के लिए या diabetes का पता लगाने के लिए जो है वो किया जाता है। यानी कि अगर किसी को diabetes पहले से है तो उसको मॉनिटर करने के लिए, या फिर किसी को diabetes नहीं है, पहली बार करा रहे हैं, तो glucose fasting के साथ, glucose टॉलरेंस टेस्ट के साथ यह भी टेस्ट कराया जाता है कि diabetes है या नहीं है, कंफर्म करने के लिए। तो ये सब चीज़ें होती है। लेकिन ये टेस्ट ज़्यादातर उसके लिए होता है जिसको पहले से जो है वो diabetes है, आ, उसको हर चार, तीन से चार महीने में एक बार जो है डॉक्टर द्वारा टेस्ट करवाया जाता है, ये पता लगाने के लिए कि diabetes कितना कंट्रोल में है और जो diabetes की मेडिसिन ले रहे हैं या इंसुलिन ले रहे हैं वो उसको मॉनिटर करने के लिए किया जाता है ये कि diabetes का जो ट्रीटमेंट है वो कितना इफेक्टिव है। और ये जो ब्लड टेस्ट होता है वो दिन में आप कभी भी करा सकते हैं, इसके लिए fasting की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसके लिए दिन में कभी भी सैंपल दे सकते हैं। और ये जो होता है ई डी टी ए ट्यूब होता है, जो होल ब्लड होता है, इसमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। और इसका जो प्राइस होता है वो ढाई सौ से तीन सौ होता है, लेकिन लैब टू लैब चेंज हो सकता है अलग अलग स्टेट के हिसाब से। और रिपोर्ट जो है चार से छः घंटे में आपको मिल जाएगा। लेकिन इसका normal range देखें तो जो normal range होता है वो percentage में होता है और मिलीमोल में होता है। तो यदि छः परसेंट से कम है तो फिर आप जो का जो है ब्लड शुगर लेवल है वो नॉर्मल है, और यदि या बयालीस मिलीमोल में होता है तो भी नॉर्मल होता है। लेकिन यदि सिक्स पॉइंट ज़ीरो या सिक्स से सिक्स पॉइंट फोर के बीच में ये है तो इसका मतलब आपको प्री डायबिटिक यानी कि diabetes आपको कंडीशन, आपका शुगर लेवल जो बढ़ा हुआ है, फिर इन फ्यूचर आपको diabetes हो सकता है यदि आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो। तो मिलीमोल में देखें तो बयालीस से सैंतालीस मिलीमोल होता है, ये होता है।
और यदि आपका 6.5 से ज़्यादा है तो आपको डायबिटिक माना जाएगा, यानी कि जो है आपका जो शुगर लेवल है वो ज़्यादा है। या फिर मिलीमोल में 48 से ज़्यादा होता है तो फिर आपको शुगर लेवल ज़्यादा है, ये होता है। और यदि आप शुगर ये परसेंटेज को यदि आप glucose में glucose को यदि एम जी पर डी एल में देखें, जो हम fasting या रैंडम या पीपी करवाते हैं उसमें देखें, तो यदि चार तक वैल्यू है तो इसका मतलब आपका पचास है वो शुगर, यदि पाँच है तो अस्सी है, यदि छः है तो एक सौ पंद्रह है, सात है तो एक सौ पचास है। इसीलिए बोला जाता है कि सात यदि किसी को होता है तो उसको डायबिटिक माना जाता है, और यदि छः होता है तो एक सौ पंद्रह तक होता है जो कि नॉर्मल होता है, और यदि आठ है तो एक सौ अस्सी, नौ है तो एक दो सौ पंद्रह, दस है तो दो सौ पचास। तो ये सब है जो percentage के साथ जो कितना शुगर लेवल हमारे बॉडी में होता है वो एक मेजर ये है वैल्यू दिया गया है। तो यदि 5.7 से कम है या 6 से कम है तो नॉर्मल है, और यदि 6 से 6.4 तक है, 6.5 तक है तो प्री डायबिटिक, 6.5 से ज़्यादा है तो उसको डायबिटिक माना जाएगा। तो ये है जो है diabetes. यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और पिछले मैंने ब्लड शुगर fasting और पीपी कैसे करते हैं, इसका normal range कितना होता है, सब सारे चीज़ें मैं बनाया हूँ, तो Link डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।